So guys welcome to my new blog. So guys मैं हूँ अभी drass war memorial. सीधा लेह से चल के आया हूँ। अब drass war memorial आ गया हूँ। यहाँ से घूम के सीधे जोजिला पास सोना मार्ग निकलूँगा। फिर वहाँ पर कुछ समय नाइट स्टे करूँगा। वहाँ से नाइट स्टे करके सीधा श्रीनगर जाऊँगा। क्योंकि अभी मुझे और भी जगह घूमनी है तो ज़्यादा मैं सोच रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी निकलता चलूँ। तो बता दूँ कि यहाँ पे थोड़ी हल्की हल्की बारिश हो रही है, मौसम बड़ा सुहाना है। जो drass war memorial के मतलब किस समय पे यहाँ पे कैसे drass war memorial का नाम पड़ा तो मैं बता दूँ किसकी याद में ये war memorial बना है। तो यहाँ पे क्या है कि हमारे कुछ वीर शहीद हुए थे, यहाँ पे 500 से ज़्यादा वीर शहीद हुए थे सन 1999 से 2000 के बीच में जो युद्ध हुआ था ना, जब उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी थे, उस समय का ये युद्ध था तो बहुत मतलब बहुत बड़ा युद्ध हुआ था यहाँ पे। तो पीछे जो पहाड़ियाँ दिख रही है वहाँ पे पाकिस्तान की सैनिकों, सैनिक ने आके मतलब पाकिस्तान की जो सेना थी उनने आके अपने हिंदुस्तान की कुछ कुछ ही मतलब बंदे थे यहाँ पे, क्योंकि छोटी सी चौकी थी पहले तो यहाँ से ग्लेशियर ज़्यादा होने के कारण यहाँ से मतलब पूरा पूरा फोर्स यहाँ से हटा लेते थे मतलब जितने भी सिपाही थे वो यहाँ से हटा लेते थे। तो उस समय सिर्फ एक दो ही सिपाही थे, एक छोटी सी मतलब चौकी थी। तो क्या हुआ कि वहाँ से आके पीछे से पाकिस्तान की फ़ौज ने हमला कर दिया, तो हमारे उसमें कुछ वीर शहीद हुए। तो जब अपने भारत की फ़ौज को पता चला तो उनने आके रातों रात यहाँ पे युद्ध हुआ, बहुत बड़ा युद्ध हुआ। तब जाके कुछ मतलब अपने यहाँ पे 500 से ज़्यादा वीर शहीद हो गए। उनने अपनी जान की परवाह ना करते हुए उन्होंने अपनी बाखूबी ज़िम्मेदारी निभाई, तब जाके यहाँ पे अपनी जो ज़मीन थी दोबारा कब्जा पाई, क्योंकि उनने तो पूरी तरीके से पूरी जो पीछे टाइगर हिल है तो उस पर आके कब्जा कर लिया था पूरा। और हमारे जितने भी यहाँ पे उस समय दो तीन सैनिक ही थे तो उन पर मतलब वो कर दिया, आक्रमण कर दिया, तो उन बेचारे उनकी वीरगति के लिए प्राप्त हो गए। तो ये देखो, ये मैं बता रहा हूँ यहाँ पे जो सामने जो सारे इस जितने भी स्टैचू लगे हुए हैं वो उनकी उनकी वो हैं जो यहाँ पे वीर शहीद हो गए थे। यहाँ पर कम से 500 से ज़्यादा वीर शहीद हुए हैं, तो उन्हीं की याद में ये बना हुआ है। तो देखो ये इन पर सबका नाम पड़ा है, मतलब कौन था, कहाँ से था, मतलब किस बटालियन से थे और मतलब किस रेजिमेंट से थे, तो उनका सबका नाम पड़ा है यहाँ पे। और देखो सामने जो जो पहाड़ियाँ दिख रही है पीछे, वहाँ पे आके पाकिस्तान के सिपाहियों ने मतलब पाकिस्तान की फ़ौज ने आके मतलब वहाँ से आक्रमण किया। तो ये है ना, ये देखो सामने जो पहाड़ियाँ है वहाँ पे पाकिस्तान की फ़ौज बैठी थी और इस तरह अपने हिंदुस्तान के दो ही सिपाही थे।